Hello friends, मैं हूं अविनाश देवांगन और e-point चैनल में आप सबका स्वागत है। तो आज हम CSIR NET के ऑनलाइन कोर्सेज को आगे बढ़ाएंगे, जिसमें है कि हम part A यानी कि general aptitude के आज numerical ability चैप्टर के हम टॉपिक्स को देखेंगे। ये हमारे इस टॉपिक का, इस चैप्टर का Part 7 है। तो आज का हमारा टॉपिक है last two digits of a power, of a power या फिर नंबर। जो नंबर्स होंगे उसके जो पावर होंगे उसके जो भी रिजल्ट आएंगे उसके last two digit हमको फाइंड आउट करना है, इस टाइप के हम क्वेश्चंस को और हम उसके रूल को हम आज देखेंगे। अगर आप हमारे इस टॉपिक के नोट्स को डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ हमारे प्रीवियस वीडियोस जिसमें कि हमने last digit के बारे में हमने बताया था, तो उस वीडियो को आप देखना ना भूलें। उस वीडियो से बेस्ड ये वीडियो हमने बनाया हुआ है। अगर आप वीडियो को देखते हैं तो उससे रिलेटेड जितने भी फैक्टर्स हैं वो सारे चीज इस last two digit वाले वीडियोस में यूज होंगे। तो चलिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इसका। इफ नंबर एंडिंग 1379, अगर कोई नंबर 1379 से अगर ऐड हो रहे हो, ये क्या दिख रहे हैं हमारे पास, ये जो है सारे ऑड नंबर्स दिख रहे हैं। तो यहाँ पर इन चारों नंबर से जो भी नंबर्स एंड होंगे तो उसके लिए रूल क्या होंगे वो सबसे पहले हम देखते हैं। तो रूल है इसके लिए, अगर सपोज ये हमारे पास नंबर है, उसका last digit अगर 1 आता है और उसके सेकेंड last digit कोई भी यहाँ पर नंबर हो, तो इसके इस कंडीशन में हम क्या करेंगे, जो last digit जो 1 जो हमारा होगा उसको हम एज इट इज लिखेंगे एंड जो सेकेंड last digit है उसका मल्टीप्लीकेशन उसके पावर से हम करेंगे, मीन्स एन इंटू एक्स। तो इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन करने के बाद इसका जो last digit आएगा उस digit को हम यहां पर लिखेंगे 1 के लेफ्ट साइड में। तो हमारे पास जो भी यहां पर digit मिलेगा, हमारे पास 2 digit जो मिलेगा वही हमारा last two digit होगा। आगे देखते हैं, इसमें हम इसका एक आध एग्जाम्पल देते हैं। एग्जाम्पल क्या, एग्जाम्पल से आपको इजीली समझ आएगा। नंबर एंडिंग 1, कोई नंबर अगर 1 से एंड हो रहा है तो उसके लिए एग्जाम्पल है, find the last two digits of 331 to the power 8। इसके लिए last two digit कैसे आएंगे, देखिए सॉल्यूशन इसका 331 टू द पावर 8। देखो यहां हमने बताया था कि हमको इसके last two digit को देखने हैं। तो सबसे पहले अगर last digit में 1 आता है तो उस 1 को हम एज इट इज लिख देते हैं। देखिए इस 1 को हमने यहां पर एज इट इज लिख दिया। अब उसके बाद जो सेकेंड last digit होंगे उसका मल्टीप्लीकेशन उसके पावर के साथ करेंगे, तो 3 इंटू एट, तो हमको यहां पर मिलेगा 24। तो 24 का जो last digit होगा उसको हम इस 1 के लेफ्ट साइड में लिख देंगे। तो ये जो था, अ, 41 हमको मिला है ये हमारा होगा last two digit.
आगे बढ़ते हैं हम इसमें और एक आध एग्जांपल लेते हैं। पावर अगर last digit जो है, ये जो नंबर जो है वो अगर 3 से एंड हो रहा हो तो उसके लिए क्या यहाँ पर रूल्स होंगे, सॉल्व करने के तरीके क्या होंगे ये हम देखेंगे। Find last two digits of a 3 to the power 723। तो इसके लिए क्या होंगे देखो, the power circle of 3 is 4, यानी कि इसको हम फ्रीक्वेंसी भी बोलते हैं। देखिए टेबल में हम यहाँ पर देख सकते हैं कि 3 का जो फ्रीक्वेंसी या फिर पावर सर्कल जो है, पावर साइकिल यहाँ पर 4 होते हैं। तो हमने यहाँ क्या किया, the power cycle of 3 is 4 यहाँ पर लिख दिया। अब देखो ये कैसे होंगे, 3 to the power 1 is equal to 3, 3 to the power 2 is equal to 9, 3 to the power 3 is equal to 27 and 3 to the power 4 is equal to 81। ये हमारे पास मिल गया। तो हमने पिछले अभी रूल में जो देखे थे कि last digit जो है 1 आना चाहिए, तो इन चारों में देखिए कि इसके सॉल्यूशन में, इसके रिजल्ट में last digit में, अ, 1 किसमें आ रहे हैं, 3 टू द पावर 4 में हमें, हमारे पास last digit 1 आ रहे हैं, तो हम 3 टू द पावर 4 को लेके चलेंगे। इसका मतलब ये है कि इसका जो भी पावर है मीन 723, उसको हम इसके पावर यानी कि 4 से हम डिवाइड करेंगे। देखिए हमने यहाँ पर डिवाइड किया है इसको 723 डिवाइडेड बाय 4, तो इसको डिवाइड करने के बाद हमको इसका रिजल्ट जो आंसर है वन, 180 मिल रहे हैं एंड इसका रिमाइंडर जो है 3 मिल रहा है। तो इसको हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं 3 to the power 723 is equal to 3 to the power, देखो डिवाइड किससे कर रहे हैं, 4 से, तो 4 इंटू रिजल्ट जो आया 180, 180 हमने लिखा प्लस जो रिमाइंडर आया 3, उसको रिमाइंडर को हमने लिख दिया। तो इसको हम इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं 3 to the power 4 to the whole power 180 into 3 to the power 3, इस फॉर्म में हमने इसको चेंज कर दिया। तो यहाँ पर देखो ये जो हमारे पास फोर्थ नंबर का जो यहाँ पर फ्रीक्वेंसी था 3 टू द पावर 4, उस फॉर्म में हमने इसको चेंज कर दिया। तो 3 to the power 4 to the power 180 हमारे पास आ गया। तो 3 टू द पावर 4 का मतलब क्या है, 81। तो देखिए हमारे पास 81 आ गया। तो हमने उसी फॉर्म में इसको चेंज कर दिया जो पिछले रूल में हमने देखा था, इसका last digit जो है यहाँ पर 1 आ गया। तो इसको एज इट इज जो हमने पिछले क्वेश्चन में सॉल्व किया था वैसे ही हम इसको सॉल्व करेंगे। देखिए 3 to the power 3 is equal to होगा 27 और इसका आंसर क्या होगा, लास्ट टू digit. देखो 1 को एज इट इज लिखेंगे एंड जो सेकेंड लास्ट टर्म होगा उसका digit जो होगा उसका हम पावर के साथ मल्टीप्लीकेशन करेंगे। तो 8 इंटू वन एट्टी हमारे पास मिला 1440। तो इसका last digit क्या दिख रहा है, 0। तो इस 0 का हम 1 के लेफ्ट साइड में लिख देंगे। तो ये हमारे पास लास्ट टू digit आ गया इस टर्म का। अब देखिए इन दोनों का जब मल्टीप्लाई हम करेंगे तो हमको मिलेगा 27। तो 27 is the last two digit.
अब नेक्स्ट हम देखते हैं इसका रूल। पावर अगर एंडिंग digit जो होंगे इसमें अगर सेवन होंगे और इसका कोई भी पावर हो तो उसके लिए इसका सॉल्यूशन क्या होगा। देखो find last two digit of seven to the power one twenty one. यहाँ पर लास्ट digit जो है वो सेवन आ रहा है हमारे पास। तो इसके लिए देखिए the power cycle of the seven is four, यानी कि फ्रीक्वेंसी जो है सेवन की जो फ्रीक्वेंसी आ रही है वो क्या आती है, फोर आती है। आप टेबल में देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है सेवन की फ्रीक्वेंसी जो है वो फोर बता रहे हैं, मीन सेवन की फ्रीक्वेंसी फोर है, इसलिए हम देखते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर हम देखेंगे seven to the power one is equal to seven, seven square is equal to forty nine, seven cube is equal to three forty three and seven to the power four is equal to two thousand four hundred one. तो इन चारों में हम देखेंगे कि इनमें से last digit वन किसमें आ रहे हैं, तो हम ये देखेंगे सेवन टू the power four में जो है इसका last digit वन आ रहा है, इसलिए जो पिछला रूल था हमारा वन वाला जो रूल था last digit वन का, तो उसी रूल को फॉलो करते हुए हम इसके पावर से ये जो seven, seven to the power one twenty two जो आया उसको हम डिवाइड कर देंगे। देखिए one twenty two divided by four हमारे पास रिजल्ट आया थर्टी एंड इसका जो रिमाइंडर है वो टू आएगा। तो यहाँ से देखिए हम इसको इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं सेवन टू the power four, ये जो फोर से हम डिवाइड कर रहे हैं फोर इंटू इसका रिजल्ट क्वोशेंट जो आया है थर्टी प्लस रिमाइंडर टू। तो देखिए seven to the power four whole power thirty into seven to the power two, हमने इस फॉर्म में चेंज कर दिया। देखो सेवन टू the power four के फॉर्म में चेंज हो गया। अब इसके बाद हम लिख क्या सकते हैं इसको, ये two thousand four hundred one to the power thirty into seven square को हम लिखते हैं फोर्टी नाइन। तो देखिए इसके last digit में क्या आ रहे हैं, वन आ रहे हैं, तो पिछला रूल हम यूज करते हुए इसके वन को एज इट इज लिखेंगे और इसका जो सेकंड digit जो है, सेकंड last digit जो है उसका मल्टीप्लाई हम थर्टी के साथ करेंगे। तो जीरो इंटू थर्टी जो है इसका लास्ट टर्म जो है वो जीरो आ जाएगा। तो last digit जीरो आने के कारण जीरो हमने यहाँ पर, अ, पुटअप कर दिया, तो हमको मिल गया फोर्टी नाइन का मल्टीप्लाई जब इससे करेंगे तो हमारे पास आएगा फोर्टी नाइन। तो forty nine is the last two digit of the given number. तो आगे हम देखेंगे नंबर एंडिंग विथ नाइन, नाइन के साथ जो नंबर एंडिंग हो रहा है उसके लिए क्वेश्चन कैसे बनेंगे और उसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो find last two digit of nine to the power seven twenty, इसका हम सॉल्यूशन अब देखेंगे। तो इसमें देखते हैं हम the solution nine to the power seven twenty. तो इसमें क्या होंगे, the power cycle of the nine is two. Tables में हम देखते हैं यहाँ पर कि यहाँ पर हमको दिख रहा है कि नाइन का जो पावर सर्कल यानी कि नाइन का जो फ्रीक्वेंसी है वो हमको टू दिख रहा है। तो इसके हिसाब से देखिए यहाँ पर क्या हो जाएंगे, nine to the power one is equal to nine, nine square is equal to eighty one. इन दोनों में हम देखेंगे कि last digit में वन जो है नाइन स्क्वायर में आ रहे हैं, तो यहाँ पर हम, हाँ, सेवन ट्वेंटी को टू से इसके पावर से हम डिवाइड कर देंगे। तो सेवन ट्वेंटी डिवाइडेड बाय टू हमारे पास इसका रिजल्ट यानी कि क्वेश्चन मिल रहा है थ्री हंड्रेड सिक्सटी एंड इसका रिमाइंडर जो है वो जीरो आ रहा है। तो इसका मतलब है हम इसको इस फॉर्म में लिख सकते हैं कि nine square into Three nine to the power two into three three sixty. देखो इस फॉर्म में हमने इसको चेंज किया था, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा नाइन स्क्वायर, तो whole square, sorry whole to the power यहाँ पर हो जाएंगे थ्री हंड्रेड सिक्सटी। तो नाइन स्क्वायर के हम क्या लिख सकते हैं एटी वन, और इसके होल पावर में है थ्री सिक्सटी। तो देखिए फिर से वही हम रूल लगाएंगे कि वन को एज इट इज लिखे हमने और एट जो इसका सेकंड लास्ट टर्म है उसका हम पावर के साथ मल्टीप्लीकेशन कर दिए। तो हमारे पास मल्टीप्लीकेशन के बाद इसका हम हमारे पास last digit जो मिला जीरो, तो जीरो को हम एज इट इज लिख दिए, तो हमारा जो आंसर है वो आ गया zero one, zero one is the last two digit, ये हमारे पास मिल गया। अब इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। अब आगे हम देखेंगे कि यहाँ पर इवन नंबर्स के लिए अगर नंबर जो है उसका last digit अगर टू फोर सिक्स एट इसमें से कोई भी अगर होता है तो उसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। इसके लिए रूल होता है, देखिए रूल ऐसा होंगे कि two to the power ten into even number. कोई भी अगर हमारे पास अगर last digit इसका टू है और उसका पावर अगर कोई भी पावर हो तो उसको हम इस फॉर्म में चेंज करेंगे टेन इंटू इवन नंबर के फॉर्म में। तो जब यहाँ पर इवन नंबर आएगा टेन के साथ मल्टीप्लीकेशन में तो उसका जो last digit जो है वो सेवेंटी सिक्स आएगा हमेशा। तो आप इसको देख सकते हैं two to the power ten into two, उसमें भी आएंगे आपको last digit two digit seventy six, seventy six यहाँ पर आ गए, और two to the power ten into four इसमें भी last digit आएंगे seventy six, same as two to the power ten into six इसमें भी आएंगे last digit आपके सेवेंटी सिक्स। अब आगे देखते हैं सेकेंड इसका रूल अब क्या होंगे ऑड नंबर्स के लिए। अगर two to the power ten into odd numbers आ रहे हैं तो उसके लिए जो होंगे last digit हमेशा ट्वेंटी फोर होंगे। तो ऐसे ही हमने यहाँ पर लिखा हुआ है वन थ्री फाइव के लिए, तो सारे में last digit जो है हमारे ट्वेंटी फोर ही आएंगे। अब ये चेक करते हैं, देखिए अब यहाँ पर seventy six to the power हमने यहाँ पर एन लिखा हुआ है, तो हमेशा सेवेंटी सिक्स का आप कोई भी पावर ले लो तो उसमें हमेशा last digit जो है वो सेवेंटी सिक्स आते हैं। अब कैलकुलेशन में भी कैलकुलेट कर, कैलकुलेटर में जो है वो कैलकुलेट करके आप देख सकते हैं कि देखिए यहाँ पर हमने क्या किया, सेवेंटी सिक्स का मल्टीप्लाई किया, फिर से सेवेंटी सिक्स का मल्टीप्लाई किया, फिर सेवेंटी सिक्स का मल्टीप्लाई, सारे में क्या दिख रहे हैं हमको, जब भी हम मल्टीप्लाई करते जा रहे हैं सेवेंटी सिक्स का तो हमारे पास last digit सेवेंटी सिक्स आ रहे हैं। अब आगे देखते हैं हम इसमें ट्वेंटी फोर टू द पावर अगर ऑड नंबर हमारे पास आते हैं, ऑड नंबर मीन्स one three five seven इस टाइप के अगर कोई नंबर्स आते हैं हमारे पास तो उसके जो है last digit वो ट्वेंटी फोर आएंगे। तो इसको भी हम कैलकुलेटर में कैलकुलेट करके अगर देखते हैं तो हमारे पास मिलता है ट्वेंटी फोर, तो इसका last digit जो है ट्वेंटी फोर तो एज इट इज है। अब इसका हम अगर पावर थ्री करते हैं यानी कि twenty four into twenty four into twenty four, तो हमारे पास ट्वेंटी फोर last digit. वैसे ही हम अगर फाइव टाइम इसको करेंगे तो हमारे पास वही चीज आएगा, इसका last digit ट्वेंटी फोर।
अब आगे इसके क्वेश्चंस देखते हैं। तो नंबर एंडिंग विथ 2, तो एग्जाम्पल नंबर 5 है ये। तो find last 2 digit of 2 to the power 204। तो यहाँ पर हम इसको कैसे लिखेंगे, देखिए पावर में हमको 10 इंटू इवन नंबर या फिर ऑड नंबर के फॉर्म में इसको चेंज करना है। तो 2 to the power 204 is equal to 2 to the power 10 into 20, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं 10 इंटू 20, तो हमारे पास 200 आ गए। अब बचे कितने यहाँ पर 4, तो हमने लिख दिया 2 टू द पावर 4। तो यहाँ पर देखो ये चेंज हो गया, 10 इंटू 20 जो है वो इवन नंबर है। तो जब भी हमने यहाँ पर बताया था कि जब भी अगर इवन नंबर आते हैं इसके 10 इंटू इवन नंबर के फॉर्म में, तो 76 इसका क्या होते हैं, लास्ट 2 digit होते हैं। तो हमको क्या मिल गया यहाँ पर लास्ट 2 digit जो है 76 मिल गया, और 2 टू द पावर 4 को हम लिख सकते हैं 16। जब इसका हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा 1216। तो 16 जो है हमारे पास लास्ट 2 digit यहाँ पर दिख रहे हैं, यही हमारा लास्ट 2 digit है। अब आगे और भी एग्जांपल्स हम देखते हैं इसमें। अब 4 के लिए अगर हम लेते हैं तो 4 के लिए क्या होंगे देखते हैं। Find the last 2 digit of 4 to the power 36। तो 4 टू द पावर 36 को हम लिख सकते हैं, 4 को क्या लिख सकते हैं हम 2 स्क्वायर, और इसके होल पावर में आएंगे 36। तो इसको हमने चेंज कर दिया 2 टू द पावर 2 इंटू 36, तो हमारे पास आ गया 2 टू द पावर 72। अब 72 को हमको सेम एज 10 इंटू इवन और ऑड के फॉर्म में चेंज करना है। तो 2 टू द पावर 10 इंटू 7 मीन्स 70, हमारे पास बचा कितना 72 है, इसलिए हमारे पास 2 बच गया, तो 2 टू द पावर 2। तो यहाँ हमारे पास आया, देखिए अब ये लॉजिक इसमें लग रहे हैं कि 2 टू द पावर 10 इंटू ये जो है हमारे पास ऑड नंबर आ रहे हैं। तो हमने बताया था 2 टू द पावर 10 इंटू अगर ऑड नंबर आते हैं तो उसका लास्ट 2 digit जो है वो 24 होते हैं, हमने अभी पिछले स्लाइड में बताया हुआ था। तो देखिए 24 इंटू 4 हमारे पास आ गया, इसको मल्टीप्लीकेशन करने के बाद 96, तो यहाँ पर ये ऑलरेडी लास्ट 2 digit है, तो 96 is the last 2 digit of a given number. Next देखते हैं हम example, if the number ending with 6, तो find last 2 digit of a 6 to the power 80, ये हमारा एग्जाम्पल 7 है। तो 6 टू द पावर 80 इसको भी हमको कन्वर्ट करना है, तो 6 को हम कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, 2 इंटू 3 के फॉर्म में 6 को कन्वर्ट कर सकते हैं। तो हमारा पावर हो जाएंगे यहाँ पर 2 टू द पावर 80 इंटू 3 टू द पावर 80। तो फिर से इसको हम ten, 2 to the power 10 into even और के फॉर्म में हम चेंज करेंगे। 2 टू द पावर 10 इंटू 8, 80 को हम ऐसा लिख सकते हैं into 3 to the power 4 to the power 20। ये जो था, ये जो था हमारा, अगर एंडिंग जो है वो ऑड नंबर से हो रहा है उसके लिए जो हमने रूल बताया था वो यहाँ पर फॉलो होंगे।
और इसमें जो है वो एंडिंग अगर इवन नंबर होता है उसके लिए रूल फॉलो होंगे, दोनों रूल इसमें फॉलो हो रहे हैं। देखिए तो इसका क्या आ जाएंगे, टेन इंटू इवन नंबर आ रहे हैं, मतलब सेवेंटी सिक्स इसका last two digit into three to the power four eighty one होता है। फिर से वही लॉजिक हमारे पास आया कि इसका last digit वन इसलिए वन लिखे और सेकंड last digit का हम मल्टीप्लाई इससे करेंगे तो हमारे पास मिल रहा है यहाँ पर last digit जीरो, तो जीरो हमने यहाँ पर लिख दिया। जब सेवेंटी सिक्स का जीरो, जीरो वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवेंटी सिक्स ही आएगा, तो seventy six is the last two digit, ये हमारे पास मिल गया। अब आगे देखते हैं, फॉर एग्जाम्पल देखो एंडिंग विथ एट, कोई नंबर अगर एट से अगर एंड हो रहा हो तब उसको कैसे सॉल्व करेंगे। देखो find last two digit of seventy eight to the power three seventy nine, ये हमारा एग्जाम्पल नंबर एट है। तो इस फॉर्म को हम ऐसा चेंज करेंगे, देखिए टू इंटू थर्टी नाइन इस फॉर्म में हमने चेंज कर दिया। चाहो तो आप थर्टी नाइन को फिर से आप चेंज कर सकते हो, यहाँ पर थ्री से ये डिवाइड हो सकते हैं तो इसको हम चेंज कर सकते हैं थ्री इंटू थर्टीन में हम चेंज, चेंज कर सकते हैं। चाहो तो आप थर्टी नाइन से भी इसको सॉल्व कर सकते हो। पावर में आएंगे हमारे पास थ्री सेवेंटी नाइन, तो हमने लिख दिया two to the power three seventy nine into thirty nine to the power three seventy nine. तो इसको फिर से हमने कन्वर्ट, कन्वर्ट किया two to the power ten into thirty seven means three seventy हमारे पास आ गए, बचा हमारे पास नाइन, तो two to the power nine हमको इसको एज इट इज लिख दिया into thirty nine to the power two और होल पावर वन एटी नाइन हमारे पास ये मिल गया। इंटू देखो यहाँ पर वन टाइम यहाँ पर और बचेंगे, इसको मल्टीप्लाई करने पर हमारे पास क्या आ रहे हैं थ्री सेवेंटी एट आएंगे, तो यहाँ पर हमने थर्टी नाइन को एक और एक्स्ट्रा जो बचा था उसको हमने मल्टीप्लाई के फॉर्म में लिख दिया। अब यहाँ पर इसका क्या होगा, हमने पिछले लॉजिक में रूल में बताया था कि ट्वेंटी फोर आएंगे क्योंकि ये ऑड नंबर है, तो twenty four into two to the power nine इसको आप सॉल्व कर सकते हो, या फिर अब two to the power nine एक साथ सॉल्व नहीं कर सकते तो इसको सेपरेट करके सॉल्व हम कर सकते हैं। कैसे, two to the power five into two to the power four, तो टू टू द पावर फाइव होगा thirty two and two to the power four होंगे सिक्सटीन, तो दोनों को जो मल्टीप्लाई करके हमारे पास लास्ट टू digit आएंगे ट्वेल्व इंटू इसको हम सॉल्व करेंगे। देखो नाइन स्क्वायर, देखो यहाँ पर आ रहे हैं नाइन का स्क्वायर मतलब last digit जो नाइन है और इसका पावर टू, तो इसका मतलब क्या आते हैं वहां पर जो है पावर टू हम करेंगे नाइन का तो एटी वन आएगा। तो इसको डायरेक्ट आप ऐसा ना करके डायरेक्ट एटी वन भी आप इसको लिख सकते हो। देखिए इंटू थर्टी नाइन, यहाँ पर थर्टी नाइन एज इट इज, ये हमारे पास पूरे नंबर्स मिल गए। इन सारे नंबर्स का हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो मल्टीप्लाई करने के बाद हमारे पास जो आएगा लास्ट टू digit वो नाइन्टी टू होगा, ये लास्ट टू digit. अब फाइव के लिए हम इसका रूल देखते हैं, नंबर एंडिंग विथ फाइव, अगर फाइव के साथ नंबर कोई एंडिंग हो रहा है तो उसके लिए, इसके लिए देखो टू रूल्स हम देखेंगे। एक तो ये रूल रहेगा कि ओनली फाइव का कोई अगर पावर हो तो उसको उसका लास्ट टू digit क्या होगा, तो पावर ऑफ फाइव के लिए देखते हैं। Example, find last two digit of five to the power eighty, यहाँ पर ओनली फाइव है, यहाँ पर कोई भी और, अ, टू digit है, थ्री, थ्री digit वाले नंबर्स नहीं है, ओनली फाइव वाले नंबर्स हैं। देखो तो 5 to the power eighty is equal to मैंने लिख दिया यहाँ पर 25। ये कैसे आया है? अब 5 का कितना भी पावर कर लो, 5 का कितने भी पार, कितने भी बार इटसेल्फ मल्टीप्लाई कर लो आप, तो उसका जो लास्ट टू digit जो है वो 25 ही आएगा। देखो इसमें भी 125 में 25 आ रहे हैं, 5 टू द पावर 4 में भी 625 यानी कि 25। तो इसको हम सीधे ही बता सकते हैं, अगर 5 के पावर में कोई भी पावर यहाँ पर नंबर्स हो तो हम उसके लास्ट टू digit को 25 ही लिखेंगे। ये लॉजिक था हमारा। अब 5 के लिए एक और रूल होगा इसमें, देखिए 5 के लिए ही एक और रूल हम इसमें बताएंगे, ध्यान से देखिएगा। If the power of the two और मोर डिजिट्स, देखो ऑफ नंबर, जो भी नंबर है उसके पावर, उसके पावर के लिए हम सॉल्व करेंगे। अब उस नंबर में टू और मोर digit अगर है विद द एंडिंग फाइव, फाइव के साथ अगर वो एंड हो रहा है तो उसके लिए रूल क्या होंगे, टू रूल्स हो सकते हैं इसमें। देखिए ए बी फाइव, यानी कि हमने ऐसा लिखा है थ्री digit कोई नंबर है हमारे पास, तो ये हमारे लास्ट थ्री digit हो, थर्ड digit होंगे, लास्ट के सेकंड digit होंगे और ये last digit होंगे। तो देखिए last digit किससे एंड हो रहा है, फाइव से एंड हो रहा है। तो हम इसमें करेंगे कि सेकंड लास्ट जो digit होगा उसको चेक करेंगे कि वो ऑड है कि इवन। अगर ये ऑड है और उसका पावर भी अगर ऑड है, तो अगर both are odd then the last two digit is 75। ये हमारे पास ये लॉजिक हुआ, अगर सेकंड last digit और उसका पावर दोनों ऑड हो तो हमारे पास 75 इसका last digit आएगा। और इसमें रूल है देखो आगे, अगर सेकंड last digit इवन है और इसका पावर ऑड है, मतलब ये क्या होंगे, दोनों डिफरेंट होंगे, एक इवन एक ऑड, तो उस कंडीशन में 25 हमारा last digit आएंगे। अगर ये इसको चेंज कर दिए, इन दोनों को चेंज करते, इधर ऑड इधर इवन, मींस अगर लास्ट सेकंड last digit जो है अगर ऑड है और इसका पावर अगर इवन है, मतलब ये भी क्या है, दोनों अलग अलग है, देखो डिफरेंट है, तो भी इस कंडीशन में 25 हमारा लास्ट टू digit आएगा। तो ये दो रूल थे यहाँ पर, अगर एक से ज्यादा digit वाले कोई नंबर है और वो 5 से एंड हो रहे हैं उसके लिए ये टू रूल्स हैं। अब इसके लिए क्वेश्चन देखते हैं हम, ये इजी है। देखो question, find last two digit of a 75 to the power 65। तो इसको हम क्या देखते हैं, देखो तो इसमें देखो कि ला, सेकंड last digit जो है 7 यानी कि ऑड है और इसका पावर भी क्या दिख रहा है हमको, 5 मीन्स ऑड दिख रहे हैं, दोनों अगर ऑड है तो 75 इसका लास्ट टू digit होगा। एग्जाम्पल 11 देखते हैं कि हमारे पास 65 टू द पावर 75 है, इसके लास्ट टू digit हमको फाइंड आउट करने हैं। तो देखिए यहाँ पर सेकंड last digit इवन है और इसका पावर ऑड है, तो ये देखो डिफरेंट है दोनों, इवन और ऑड, इसलिए इसका 25 लास्ट टू digit होगा। उसके बाद example number 12, the find last two digit of a 1995 to the power 2014। तो इसके लिए देखो इसका लास्ट, सेकंड last digit जो है 9 है, यानी कि वो ऑड है और इसका पावर जो है वो इवन आ रहा है, मतलब ऑड और इवन अगर होंगे, दोनों डिफरेंट होंगे, तो 25 इसका लास्ट टू digit हो जाएगा। तो आई थिंक कि आप सबको ये लॉजिक जो समझ आया होगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, हम आपके लिए और भी ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोस लाएंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।